लग रहा है नहीं मार्केट जैसा बादा मिल्क से कोई शिक्का है नहीं सकता है कि यह मार्केट का नहीं है और यह हमने घर पे बनाया है मात्र आदा किलो दूसरे दो ग्लास बादा मिल्क से कितना ही सुन्दर और टेस्टी तो फ्रेंट्स आप लोग भी बना कर जरू ट्राइ करना अब फ्रेंट्स बहुत स्वाधिस्ट और टेस्टी बनता है तो चलिए पहले इसकी रेश्पी हम देख लेती है कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारा चनल सीमा इस क्रियोट्यूटी में कैसे हो आप सब आसा करते हैं सब अच्छे होंगी फ्रेंट्स आज हम बदाम बिल्किसेक बनाने जा रहे हैं उसके लिए हमने बदाम लिया है इनको हम तीन से चार गंटे पहले बिगा दिये थे और यह बदाम हमारे अच्छे से बींग चुके आप देख पा रहे होगे अब हमें क्या करना है इनको बदाम का छिलका उतार लेन इस तरह से उतारते जाएंगे और बहुत ही आसानी से चिलके उतार रहे हैं इस तरह से हमें इने आराम से चील लेंगे और यह आराम से इसे भी कर देने से सारा चिलका इसको उतर जाएगा आप देख पा रहे होंगे इस तरह से तो मैंने इस तरह से सारे देख निकाल लिए और दो चार बचे हैं और फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बता दू कि गर्मियों में आप बदाम बिंगा कर और नेट के लिए बिंगा कर रख देना और सुबह इसके छिलका उतार कर खाना इसकी जो गर्मी होते बदाम की नही ऐसे मिनता है तो आप ऐसे बदाम मत खाये करना ओर नना की बिंगा दिन और सुबह उसका छिल्का उतार के अराम नहीं कि प्रन ऊतर गया है ने 25 अब हमें इसका पेश्टवika नालेना तो हम इसको ग्रांड़ीं में डॉल इसका पेस्ट बना लेंगे पहले, हमने बादाम का पेस्ट बना कर तयार कर लिया, आप देख पा रहे होगे, इस तरह से हमने बादाम का पेस्ट बनाया है, चलिए आप चलते हैं गैस की तरफ, गैस को आंकर देते हैं, एक कडाई लिया है हमने, और इसमें दूर डाल देते ह तो मैं इसमें करीब आदा किलो दूर डालूंगी तो मैं आदा किलो दूर डाल दी इसमें एक बाल आने देती हूं पहले आप देखपा रहे होगे हमारा दूर में आचुका आप हमिस्को किनारे से इस तरह से करके बीच में मलाई करते रहेंगे और यह हमने पुल क्रीम का दूर लिया आए आप को इसा भी दूर ले सकते हो बदा मिल्क से बनाने के लिए अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना बें आइकन को जरूर दोना ताक आने वाली वीडियो के नोटिपिकेशन आप सब को मिल सकें तो पहले समें में अच्छे से बॉल आ जाने देंगी अब देख पा रहे होंकि हमारे दूस्द में बॉल आ चुका है गाश को स्लो रखेंगे और अब हमें क्या करना है इसमें थोड़ी से हम चीनी डालेंगे ज्यादा चीनी हमें नहीं डालना है थोड़ा यह डलना है क्योंकि पदा मिलक से ज्यादा मीठा नहीं अच्छा लगता है तो इतनी चीनी डाले दे रहे हैं इस पर और इसमें भी बचा देते हैं हमें लग रहा है कि जादा हो जाएगी नहीं तो हमने इसमें चीनी भी डाल दिया और चीनी को मेल्ट होने देते हैं समेँ आकर दूद्र को सुन्हें से ना से जसी साइडों से इस था हूं घृच आप हम क्या करें एक करें ए 25-6 ता सुब्सें करने सद्व दाम अधा हमने पहले यह आड़ कर दिया है बादाम का पेश्ट और आधा और अभी यह आड़ कर देते हैं इस तरह से अब हमने थोड़ा से ठंडा दूद लिया है यह रूम टमप्रेचर में हमने दूद लिया है और हम कस्टाड पाउडर लेंगे और इसमें मिक्स कर देंगे इसमें इस तरह से रूम टमप्रेचर के दूद में कस्टाड पाउडर हमें मिक्स करना है इस तरह से हम करम दूद में कस्टाड पाउडर ने मिक्स करना है ठंडे दूद में मिक्स करना है हम इसमें देढ़ चम्माच कस्टेट पाउडर मिक्स करेंगे और इसमें एक भी लंब सुना रहे हमें ऐसा मिक्स करना है इस तरह से हम मिक्स कर देंगे और इसका हमें एक गोल तयार कर लेना है देखिए इस तरह से हमने इसको गोल तयार कर लिया है और इसको भी आमने बादाम के पेस्ट को भी चार से पांच मिनर के लिए पका लिए अच्छे से इस तरह से अब हम इसमें चुक एक कस्टर पाउडर का गोल तयार किया है इसमें थोड़ा-थोड़ा आड़ करेंगे हमें कट्खा नहीं आड़ करना थोड़ा-थोड़ा ही इस पर डालना है इस तरह से डाला डालेंगे और इसको चलाते रहेंगे थोड़ा-थोड़ा करके डालते रहेंगे दो-तीन बारी में यह हमें डाल देना है तो हमने एक वारी डाल चुके हैं दोबारा से डाल देते हैं यह हमें इसे दूद्ध को ठिक करने के लिए डाल रहे हैं ताकि दूद्ध हमारा गाड़ा हो जाए है यहा हमें लाज़ी का फ्लेवर अच्छा लगता ता फ्लाशी पौडर ही डालते एक नहीं चली टाल है और थाड़ा ठालिए और आप के पास आप पास हैं तो जरूर डालिए कस्टर पाउडर डालने के बाद हमें इसे इस तरह से चलाते रहना है ताकि इसमें लंच ना पड़े आप देख पार रहोंगे दूद्ध हमारा कितना ठिक हो गया है अब हम का इसमें थोड़े से ड्राइफूट अड़ करेंगे ड्राइफूट में हमने लिया है काजू और बादाम यह आड़ कर देंगे और गैस को आफ कर देते हैं और एक इसको उस पे रख देते हैं और रखके फ्रीज पे दो से तीन गंटे के लिए फ्रीज पे रख देंगे अब हम इसे फ्रीज पे 3-4 गंटे के लिए रख देते हैं ताकि यह चिल्ड हो जाए उसके बाद हम इसे सरू करेंगे हमारे मिल्क से ठंडा होते हैं लगवा 3-4 गंटे हो गए हैं और यह बढ़ियां से रेडी है संघडाइ तॉ आप सब्सक्राइब से तौन करेंगे सब्सक्राइब और कॉलसे ऊच्छे सब्सक्राइब पीने के लिए एक दम रेडी है हमने इसकी गार्णिस भी कर दिया और देखिए बादाम मिल्क से कितना सुन्दर लग रहा है तो फ्रंस आप भी एक बार मादाम मिल्क से जरूर बना कर ट्राइ करना और मुझे कमेंट करना वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना शेयर करना, कमेंट करना चैनल को सस्क्राइब करना बेर आइकन को जरूर दो आना ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप सब को मिल सके तब तक के लिए बाई बाई टेक एर तेंस वार वाचिंग